हाय दोस्तों, तो आज मैं आप लोगों के लिए sub divisional officer grade two in ministry of defence directorate general defence estates में जो एग्ज़ाम 24 तारीख को होने वाले और 25 तारीख को इसका जो स्किल टेस्ट होने वाला है, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। और अगर आपको वीडियो ठीक लगे then please do like share and subscribe. अब देखिए यार, सबसे पहले बात करते हैं कि मिनिस्ट्री ये जो स्किल टेस्ट होना है एसडीओ का, इसमें क्या होना है। देखो यार, मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ, लेकिन एक बार मैं एक स्पेसिफिक वीडियो इसी के लिए बना रहा हूँ। देखो, एक ई टी एस नाम की एक मशीन होती है, ठीक है, आपको ये ई टी एस मशीन चलानी आनी चाहिए। अब ये क्योंकि ये सर्वे रिलेटेड है जो आपकी जॉब है, आपको मैक्सिमम काम आपको सर्वे सर्वे ही करने हैं ज़िंदगी भर, ठीक है। जब आप ए डी ओ बन जाओगे तब नहीं करने सर्वे, तब आपको सर्वे की रिपोर्ट्स को एनालाइज करना है, उनको चेक करना है, इंडिपेंडेंट ऑफिस होगा तो वहाँ पे आपको चलाना है। लेकिन जब तक नहीं हो रहा तब तक आपके लिए सर्वे ही आपकी ज़िंदगी का इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो ये जो लोग पूछते हैं कि मतलब सिविल इंजीनियर का आएगा, भाई साहब सिविल इंजीनियर का नहीं आता, सर्वे रिलेटेड है ये exam. S D O grade two की पोस्ट I T I से लेके सिविल इंजीनियर तक की है, और उसमें स्पेसिफिक लिखा है कि ये सर्वे रिलेटेड एग्ज़ाम है। ये जो जॉब है सर्वे ही आपको करना है। अगर आप सिविल इंजीनियरिंग पूरी पढ़ के भी आते हो तब भी आपसे ऐसा नहीं कि पूरी सिविल इंजीनियरिंग पूछ लेंगे, आपसे सर्वे का पोर्शन ही पूछेंगे। और जब सर्वे की बात होती है तो देखिए आपकी ये है फील्ड जॉब, ये डेस्क जॉब तो है ही है, साथ साथ आपकी ये फील्ड जॉब भी है। तो आपको क्या करना पड़ता है, आपको जाकर बाहर फील्ड में आपको डिफेंस लैंड का सर्वे करना पड़ता है। और सर्वे करने के लिए एक मशीन होती है ई टी एस, आपको ये चलानी आनी चाहिए। अब जब मैं कहता हूँ ये चलानी आनी, चलानी मतलब इसको आपको सब कुछ आना चाहिए कि ये इसमें पॉइंट कैसे लेते हैं। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि जहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन होता है वहाँ पे एक मशीन होती है जो मतलब कैमरे, पुराने ज़माने के कैमरे टाइप लगती है, उसमें लोग ऐसे देख के कुछ रीडिंग वीडिंग लेते रहते हैं। आप लोगों ने कई बार देखा हो, नॉर्मल सर्विस चलते रहते तब भी आपने कहीं ना कहीं रोडों पे देखी होगी कंस्ट्रक्शन साइट्स पे, तो क्योंकि आप सब सिविल इंजीनियर हैं ज़्यादातर लोगों को पता होगा ई टी एस मशीन कैसी होती है। आपको इस मशीन के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। आपको इसके कंपोनेंट्स, पार्ट पुर्जे कैसे हैं, इसमें लेवलिंग कैसे होती है, लेवलिंग करने के बाद मतलब एंगल कैसे मेजर करते हैं, और फिर इसमें कोई भी ऑब्जेक्ट दे रखा है उसको बाइसेक्ट कैसे करते हैं। ये जो बेसिक चीज़ें हैं ये आपसे आपके स्किल टेस्ट के दौरान पूछ ली जाएंगी। और देखिए आपसे मशीन ऑपरेट भी कराई जाएगी, ठीक है, आपसे मशीन ऑपरेट करा कर देखेंगे। साथ साथ जब आप मशीन ऑपरेट करोगे उसके टाइम पे आपको उस मशीन के बारे में पूछ लेंगे कि इस मशीन में इस चीज़ का क्या फंक्शन है, ठीक है। आपका जो टेस्ट लेंगे वो या तो खुद ही एसडीओ होंगे या कोई एडीओ भी हो सकता है, तो ये आप समझ कर चलिए, ठीक है। तो और मैंने मॉडल बताया कि कोई लाइका नाम की कंपनी है, लाइका नाम की जो कंपनी है उसी का एक मॉडल है, मॉडल तो मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ लाइका नाम की आप कंपनी देख लेना, एल ई आई के ऐसे कोई है, तो उस कंपनी का मॉडल डी जी डी में यूज़ होता है और ऑलमोस्ट हर जगह सर्वे में उसी का यूज़ होता है, तो हमारे यहाँ भी वही होता है। तो आप अगर उसके बारे में थोड़ा देख लें, कुछ वीडियोस बन रखी हैं कि वो मशीन कैसे यूज़ की जाती है, अगर आपको वो देख के समझ लेना आप लोगों ने अगर कभी यूज़ की हो तो स्किल टेस्ट नेक्स्ट डे ही हो जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोग इसकी तैयारी कर लो, अभी टाइम है, आठ दस दिन है, आप इसको थोड़ा चलाना, अगर कहीं मिल जाए या यूट्यूब पे ही अच्छे ढंग से देख लो कि चीज़ें क्या है, पार्ट्स कंपोनेंट कैसे क्या है, तो और किसका क्या फंक्शन है, ये सारी चीज़ें आप अभी देख लो, क्योंकि एग्ज़ाम के नेक्स्ट डे ही आप उसी दिन रिज़ल्ट आएगा, नेक्स्ट डे आपका ये प्रैक्टिकल हो जाएगा। तो ये मैं कह रहा हूँ आप तैयार रहिए, अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। और मोटिवेशन ये है कि देखिए आपकी Sarkari Naukari लगेगी, इससे बड़ा और कोई मोटिवेशन नहीं है, क्योंकि बेरोज़गारी बहुत है, कहीं नौकरी अगर नहीं लग रही है तो कहीं ना कहीं करके एक जॉब आपके लिए मिल जाना ये ठीक होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर डिपार्टमेंट में बहुत अच्छा है, तो ये कि नहीं आपको कि ऑफिस में कोई आपको कमी लगेगी। काम कैसा है, काम ज़्यादा है, हाँ भाई काम ज़्यादा है, काम बहुत करना पड़ता है, तो काम ज़्यादा है, लेकिन ये नहीं कह सकते यार कि मतलब ऐसा ही है, बोरिंग है। आपको अलग अलग चीज़ें करने मिलेगी और जॉब काफ़ी डाइवर्सिफाइड है। हाँ, डाइवर्सिफिकेशन के हिसाब से इसमें सैलरी नहीं है, ये आप मान के चलिए। एक्सपेक्टेशन अगर आप ये लगो कि साठ सत्तर हज़ार सैलरी ऐसे नहीं, आपकी स्टार्टिंग सैलरी जेड सिटी में लगभग चालीस हज़ार बनेगी, और अगर आप किसी एक्स सिटी में हो तो आपकी सैलरी करीब पैंतालीस छियालीस हज़ार भी हो जाएगी। इतना ही है। अगर भी और आपको कोई डाउट हो तो पूछ लेना, मैं एस डी ओ से पूछ के बता दूँगा, क्योंकि मैं खुद यू डी सी हूँ, ठीक है, मैं यू डी सी हूँ, तो मुझे ये सब चीज़ें नहीं आती जो मैं आपको बता रहा हूँ, मैं सबसे पूछ पूछ के बताता हूँ आपको, ठीक है। तो और कोई डाउट हो तो आप पूछ लेना, टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाना। और ठीक है भाई, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई है, पसंद आई then please do like share subscribe. जय हिंद।